तो दोस्तों, अगर मैं अपनी एनईएफटी डिटेल्स एंटर करना चाहता हूँ और वो काम मैं अपने वेबसाइट के थ्रू करना चाहता हूँ, सबसे पहले मैं ओपन करूँगा गूगल क्रोम। गूगल क्रोम में जाकर के अपनी वेबसाइट डालूँगा modicare डॉट कॉम और उसमें साइन इन करूँगा अपने एमसीए नंबर और पासवर्ड के जरिए। दोस्तों, उसके साथ साथ जो एक सवाल होता है उस सवाल का भी हमको यहाँ पे जवाब देना होता है, तो उसका मैं जैसे ही आंसर करके लॉग इन करूँगा मेरा डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। डैशबोर्ड ओपन में होगा तो उसमें लेफ्ट साइड पे सबसे ऊपर जो हमारा मेन्यू ऑप्शन है उस मेन्यू ऑप्शन पे जाकर के क्लिक करूँगा। उसमें पहला सेक्शन प्रोफाइल और प्रोफाइल के अंदर दोस्तों हमारा मौजूद है अपडेट NEFT. मैं इस पे जाकर के क्लिक कर दूँगा। उसके बाद जो नाम मेरा बैंक में रजिस्टर्ड है वो मैं यहाँ पे डालूँगा, आईएफएससी कोड अपना डालूँगा। आईएफएससी कोड डालने के बाद दोस्तों अगली चीज जो आती है, ये मेरा जब आईएफएससी कोड के बाद ये बैंक का नाम और बैंक की ब्रांच अपने आप ले लेता है। उसके बाद मैं अकाउंट नंबर डालूँगा अपना, कंफर्म करूँगा अकाउंट नंबर अपना, और उसके बाद दोस्तों अगली चीज हमें अपनी फाइल चूज करनी है, यानी कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो हमारा चेक हो सकता है या फिर हमारी बैंक की प्रिंटेड पासबुक हो सकती है, उसकी फोटो अपडेट करनी है, पर उसमें हमारा नाम, हमारे बैंक का नाम, हमारा आईएफएससी कोड और मेरा अकाउंट नंबर क्लियरली मेंशन हो। तो मैंने चूज फाइल के ऊपर क्लिक करा, फाइल्स पे जाकर के क्लिक करा और उसमें जाकर के अपने डॉक्यूमेंट मेरे पास मौजूद था पहले से, मैंने उसको अपडेट कर दिया। और उसके बाद जैसे ही दोस्तों यहाँ पे मैं अपडेट के ऊपर क्लिक करूँगा, मेरी NEFT completely successfully registered हो जाएगी। Thank you so much.